वेलकम टू लबलेश्पिक्स चानल आज हम डिसकस करेंगे वाइट जूलियन में जो PDF पूछे जाते हैं उसके लास्ट पार्ट में जो की जावा स्क्रिप्ट का बेस्ट रहता है और उसमें क्या आप कोश्चन पूछते हैं यह सब हम डिसकस करेंगे सो मैं लास्ट पार्ट डिसकस कर रही हूँ आज उसमें दिया रहता है लास्ट में कि स्टुडेंट को कैसे बताना है पैरेंट्स को कि फूल कोर्स में हम क्या-क्या समझाने वाले हैं सो आवर कोर्स इस्ट्रक्चर्ड इंटू त्री मॉडियूल्स कौन-कौन 3 मॉडियूल है वो आज हम डिसकस करेंगे गेम डेवलपर सर्टिफिकेशन जब इस्टुडेंट्स उस को फूल परते हैं तो उसके बाद उसको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है जो की लिखा रहता है कि हाँ ये स्टुडेंट ने गेम डेवलप किया है In the first module of eight classes Your kid will become a certified game developer First eight class करने के बाद Kid क्या होता है Certified game developer बन जाता है जिसको की play store या एपल के store पे आप डाउनलोड करके देख सकते हैं उसके बाद क्या होता है Logic concept like sequence, commands and loops यह सब उसमें सिखाया जाता है और यह dramatically improves their logic and concentration आप बताएंगे parents को कि इस स्टुडेंट का logic और concentration बढ़ेगा app development certification दिया जाएगा इन second module क्या होता है यह 48 class का होता है और उससे आपका kid बहुत ही अच्छा app development game develop कर सकता है android में, ios app में यह सब में उसके बाद kids learn user interface and user experience design to create powerful front end app jjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjjj तो यह सब आपका किट सीख फाएगा तो आपसे इंटर्व्यूर पूछते हैं कि वेबसाइट क्रियेट करने में दो क्या होते हैं में चीज़ तो आप बताएंगे फ्रंटेंट और बैकेंट हो सकता है वो पूछेंगे फ्रंटेंट में क्या-क्या लैंग्वेज यूज किया जाता है आजकल कौन-कौन पॉपुलर लैंग्वेज यूज कर रहा है उसमें क्या है आजकल जावा स्क्रिप्ट पाइथन जावा यह सब का ज्यादा यूज हो रहा है आपसे हो सकता है वो पूछेंगे यह सब ज्यादा क्यों यूज हो रहा है तो आप बोलिए यह सब प्लाटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज है सो इस्टुडेंट क्या सीखेगा एप स्टोर पर प्ले स्टोर पर जो आप आप डाउनलोड करते हैं किसी भी चीज का जैसे कोई गेम हो लूडो खेन लेका हो कारम खेन लेका हो यह सब स्टुडेंट कुछ से बना पाएगा सो यह सब के लिए 40 आवर्स का क्लास दिया जाएगा लर्निंग टू कोड ऑन आवर प्लाटफॉर्म इस वाइट हैर जूनियर के प्लाटफॉर्म पे स्टुडेंट प्रैक्टिकली कोड को डेवलब कर पाएगा और यह क्या होगा AI प्लस स्पेस टेक्नोलोजी बेस्ट होगा AI Artificial Intelligence मैंने पिछले वीडियो में बात किया है AI के बाड़े में तो AI बेस्ट क्या होता है एप सब आज कल बहुत बन रहा है जिसमें एक प्लेयर आप होते हैं और दूसरा प्लेयर कौन होता है AI आपका खुदी उदर से बॉल किधर फेकना है यह सब देखता है तो यह सब का टेक्नोलोजी का यूज करके वाइडर जूनियन में प्रोवाइड करते हैं यह सब आपको बताना होगा फर्स डेमो में उसके बाद हम क्या क्या यूज करते है data modeling and machine learning machine learning एक पार्ट है AI का आपसे पूछ सकते हैं interviewer कि machine learning language क्या होता है AI artificial intelligence learning language क्या होता है AI के बाड़े में आपसे पूछेंगे की कोई एक्जामपल बताएए कौन सा robot आज काल काम कर रहा है जैसे driverless कार होता है तो उसके बाड़े में अब बताईए थोड़ा क्या है यह तो driverless car में क्या होता है बीना driver के वो car चल सकता है वो automatic अपना path decide करता है तो यह सब आप थोड़ा देख लीजेगा 4-5 line definition of machine learning and AI इसके बाद क्या होता है frontier technologies like space technology आप से interviewer पूछ सकते हैं यह space technology क्या होता है यह सब के बाड़े में आप 4-5 line define देख लीजेगा third demo में यह specially पूछा जाता है so they meet top google scientist जब whitehead junior में यह 48 hours का class look कर लेंगे student तो उनको एक मौका मिलेगा top scientist google scientist से मिलने का और वो student entrepreneurship का course भी कर पाएंगे during these modules your kids also learn contemporary frontend programming language इस full module में student को हम क्या और भी पढ़ाएंगे HTML, CSS, JavaScript HTML क्या है इसका define आप से interviewer पूछ सकते हैं तो आप बताईए HTML stands for hypertext markup language हो सकता है interview आपसे पूछेंगे HTML में color based coding क्या होता है यह सब का मैंने वीडियो में description full दिया है कि RGB color value होता है जो कि 0 to 256 का value यूज करता है फिर hex value होता है यह सब मैंने full describe किये हुए है तो CSS, CSS का full form आप से पूछ सकते हैं interviewer तो आप बताईए CSS stands for cascading style seat okay JavaScript mainly HTML और CSS का use करके ही आप यूज बना सकते हैं और as well as backend, backend language में आपको interviewer पूछ सकते example, backend का example क्या है तो आप बताईए backend में Oracle use होता है SQL use होता है MySQL use होता है यह सब आप ध्यान में रखके जाए demo 3 interview देने के लिए फिर programming language like python जब student javascript पढ़ लेगा तो आजकल python भी बहुत use में आ रहा है python बहुत easy language है programming के लिए तो python भी सीखाते हैं whitehead junior आजकल pro level और advanced level में ज्यादा python और js.jsp5 editor पूछा जा रहा है so let me show you one of the space tech projects आप उनको बताईए कि whitehead junior में एक student ने space tech project बनाया है तो उस project का link मैं share करूँगी आप chat window में उस project का link share कीजिए और वो student activity 6 होगा so click on student activity 6 student का जो panel खुला रहता है उसमें student activity 6 में जाके वो app को देख सकता है so kid will learn 3D space models 3D space models भी हम kids को सिखाते हैं whitehead junior में जैसे vehicles 3D satellites manufactured by space यह सब agencies like NASA, ISRO, SpaceX यह सब कौन use करता है space technology interviewer आपसे पूछ सकते हैं कि यह space technology कहां use होता है तो यह सब pdf को बहुत लोग question करते हैं कि क्या हमको pdf देख के नहीं पढ़ा सकते हैं तो आप थोड़ा pdf के बारे में full information ले लिजे उस time जब आप screen share कर रहे होते हैं तो आप pdf को देख के उस time answer नहीं दे पाएंगे क्यूंकि pdf को hide कर लेना और आपको खुद से answer देना ही बहुत अच्छा रहेगा तो यह सब बता के आप बोलिए student को can you see it great अगर वो देखे तो और अगर नहीं देखे तो आप आप खुद अपने mobile पे उस app को डाउनोड करके webcam से दिखाए उसको so let me show you the app of one of our student Shreya साब यह Shreya साब एक app developed की थी तो इसको आप teachers को और students को इसके बाड़े में बात करेंगे so within three months of learning to code with whitehead junior Shreya created an app which connects student activity student activity 6 में जब आप बोलिए student को guide कीजिए कि वो जाकर देख सकते हैं इस app के बाड़े में so invite the parent to see आप student के parents को भी invite कीजिए देखने के लिए यह सब कब होता है जब आप demo दे रहे होते है first demo student को अभी आपको interviewer को देना है demo तो आप उनके parents को नहीं बुला सकते हैं यह कब होता है जब आप whitehead junior में जॉइन कर लेते हैं class और आपको online teaching के लिए first demo देना होता है किसी student को so student activity 7 में स्रेय सा आप खोल के वो देख सकते हैं let me show you the app can you click on student activity 7 आप student से पूछे so this app has been featured widely in international media isn't it amazing that 8 year olds are creating apps like these within 40 hours of learning of code देखे यह 40 hours में इस student ने इतना अच्छा app create कर लिया तो क्या आपके student आपके kids नहीं develop कर पाएंगे so during this course your kid will also be creating full entrepreneur ready industry grade apps just like स्रेय and get a chance to visit silicon valley and meet top google scientists and entrepreneurs so आप उनको बताएं motivate कीजे कि आपके student भी वाइट जुनियर में पढ़कर बहुत अच्छे apps बना सकते हैं जिसको google apps, app store, play store यहां से डाउनलोड करेंगे thousand slacks of people और उसके बाद वो entrepreneurs और google scientists से visit कर पाएंगे so उसके बाद teacher क्या करना है guide करना है parent को या फिर student को की screen share stop करे और फिर to provide your more details about the course as well as answer any question और आपको जो भी question और भी कोई query है तो आप उसको हमारे वाइटर जुनियर को send कर सकते हैं और आप बताएं कि my schedule is almost full मेरा जो schedule है पढ़ाने का वो full है पुरा फिर भी मैं आपके student आपके kit को पढ़ाना चाहूंगी क्योंकि यह बहुत ही extraordinary है बहुत ही अच्छे हैं पढ़ने में so जो भी kit का नाम होगा आप बोलिये उसको कि आपको award दिया जाता है three hats off से आपने बहुत अच्छे confidence से बहुत concentration से question भी पूछा है और जो मैंने teach किया है वो भी आपने बहुत अच्छे से सीखा है so you are truly exceptional hope you are you had fun in this class thank you for your time today kindly stay on the panel आप उनको बोली कि इस पैनल पर राने के लिए तुरंत close नहीं करें इस page को और इसके बाड़े में जो भी feedback है वो पैनल पर so होगा so उसके बाद आपका class खतम होता है तो आज हमने demo class में यह सीखा कि क्या-क्या interviewer question पूछ सकता है आप से so आप four to five line machine learning language AI के बाड़े में definition देख लीजे फिर AI से कौन सा use होड़ा जैसे driverless car कौन robot एक robot है जिसको कि कौन-कौन robot कुछ एक दो robot का नाम देख लीजे फिर data modeling क्या होता है यह सब आप देख लीजे so thank you friends and keep watching my videos and if any comment please share with me